हेलो असलाम अलेकूम उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे आपके दुआउं से अलहमदुलिल्ला हम भी एक्तम ठीक हैं तो आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन फ्राई मसाला चिकन फ्राई जिसके लिए मैंने एक किलो यहां पे चिकन लिया है और एक पाउं यहां पे दही लिया है और चिकन को मैंने अच्छी तरह वाश करके दही इसमें एट कर दिया है अब हम इसमें डालेंगे एक चमज लसन विसा हुआ और एक चमच अद्रक का पेस्ट लस्तन का पेस्ट एक चमच अद्रक का पेस्ट ठीक है उसके बाद यहां पर हम पूरा एक लेमन जो है हम इसमें निचोड देंगे आधा में और नहीं चोड़ दूँगी बहुत ही केस्टी मज़ेदार बनती है यह इन्शालला आपको जरूर अच्छ लगएगी आप जरूर ट्राइ करिएगा अच्छा अब हमें मसाले चाहिए यहां पे कुटीवी मिर्चे एक चमच हल्दी दो चुटकी और पिसावा धनिया है यह एक चमच गरम मसाला आदा चमच नमख खस बजरूर देड़ चमच पिसीवी लाल मिर्चे तो अब यह सारे मसाले मैं इसमें एड़ कर दूँगी देखें मैं इस सारे मसाले एड़ कर दिये हैं बहुत ही टेस्टी मज़िदार बनती है इंशालल आपको अच्छी लगी किया आप जरूर ट्राय करिएगा अच्छा थोड़ा सा हम जो क्युक्टिंग ऑई डाल रहे हैं इसके अंदर अब अच्छी तरीके से हम जो है चिकन में मसाले सारे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें यहां पर मैंने चिकन को मसाल लगा दिया है अपने एक घंटे के लिए चिकन के जो है ढगकर कवर करकर ऐसी छोड़ दूँगी एक घंटा हो चुका हमारे चिकन को यहां मैंने अपना पैन घरम कर लिया है आदा कब तकरीमन आदा कब मैं इसके अंदर कुकिंग ऑईल एड़ कर रही हूँ और हलकी आश रखनी है हमें तेल हमारा हलका घरम हो चुका है अब हम क्या करेंगे चिकन को इस तरह पीसे उठाकर जो है इस तरह सैटिंग से जो है रख देंगे इसके अंदर इसमें पानी बिल्कुल भीने ही डलेगा क्योंकि दही है लैमन है इतने सारे मसाले है तो वह पानी जो छोड़ेंगे उसी में चिकन हमारा जो है गल जाएगा लिए लिए इस तरीके से आपको चिकन इसमें रख लेना है कि देखें चिकन अच्छी तरीके से और इसको मैंने कवर कर दियाहे अब तकरीबन आदे से 10 गणता हमारे ऐस्के ऐल्याज पर छोड़ दीया था और अब मैं इसको चेक कर रही हूँ कि देखेंे os पानी में घृट च्कन को छोड़ा था था अपनी माशल ला माशल ला च्कन हमारी जो हैं छेक कर लेते हैं अब अब तक तो जो हमारी गल चुकी है बिल्कुल हलकी आज पर आपको दम पर इस तरह चोड़ना है कवर करकर पानी में गल गया देखे रोगन उपर आ गया है मसाला एक दम परफेक्ट है चिकन भी गल गई हमारी माशालला माशालला बहुत प्यारी प्यारी खुश्वा आजिये इसमें से अब हम क्या करेंगे के कवर कर देंगे दुबारा से और यहां पर हमने दुसरे चूले पर जो है कोईला गरम कर लिया है अब हमने कवर हटाया है दो मिनट के बाद यहां पर हमने कटोई रखकर इसके अंदर जो हमने कोईला गरम किया है वो रख देंगे और थोड़ा सा घी जो है हमने अपने कोईले के ओपर डाल देना है यह देखिए अब हम फॉरन से कवर कर देंगे अब पांच मिनट के बाद जो है मैं चूला बंद कर दूँगी क्योंकि कोईले की खुश्बू भी आ गई है यह देखिए मज़दार चिकन फ्राइ हमाई तयार है उमिद करते हूं रैसे पर आपको अच्छी लगी होगी